नमस्कार रह एपीजी पाट सालायां भावतां स्वागतं अहां मस्मी डाक्टर हरीश चंद्रतिवाडी नव देहलिस्त राष्ट्रिय संस्कृत संस्थान मानित विश्वविद्यालय अश्यो जयवपुर परिशर अश्यो सहित्ति भागे सहय का अचारिया है इदानिम भवन्तह अश्य प्रक्रणस्य द्वितियम पाठं पठितुम गच्छन्दी प्रथमह पाठ भववद्भी मृच्छ कटिकस्य पठित हा तत्र भववद्भी केमपठितं मृच्छ कटिकस्य सामान्यह परिजय हा महाकवी सूद्र कस्य परिजय हा मृच्छ कटिकस्य अंका अनुशारेन कथा वस्तू रूप कस्य परिजय हा कथिविधम रूपकम भवति मृच्छ कटिक परक्रनस्य नाम कथम मृच्छ कटिकम इतिकृतं एतत सर्वं शामानिरूपेण भववद्भी ही मृच्छ कटिकस्य परथमे पाठे अधितं इदानिं द्विती पाठा से सिर्षक अस्ती मृच्छे कटिकस्य प्रथम द्विती आंकयो हो प्रमुखा नाम अंसा नाम सप्रशंगम व्याख्या अनिनक्रमेण अग्रिमाह ये पाठा संति तत्र द्वयोह द्वयोह अंकयोह विशवस्तु विवेचितम वर्तते प्रथम अंकस्ये नाम वर्तते अलंकार न्याश ह। तद अंगत्विन अन्जत्की मति आने हो प्रणय प्रशंग में आधारी कृत्यों कविना एतादिशं बिलक्षनं सुन्दरं प्रकरणं व्रचितं। सुद्रकस्य वैसिस्ट्यं तस्य भासा अतियु शरला, सुबोधा, सरसा वर्तते। सरला भासा, सर्वेशाम, बिदुशाम, मुखेशु न द्रस्टुम उपलभ्यते। अस्य भासा अतियु शरला, प्रशाद गुन उक्ता, उक्तम अपी तरे विक्रम भट्टे नौ। नल्च्यंपु गरंते। प्रशन्ना कांती हारेणिह, नाना स्लेश विचक्षणा, भवन्ति कस्य चित्पुने, मुखेवाचो ग्रहिश्त्रिया। एताद्रिशह, प्रशन्नाह वाचह, प्रशाद गुणोपेताह वाचह, गस्चित चित एव बिदुशह मुखे भवन्ति, एताद्रिशह बिद्वान महा कभी शुद्रका. प्रथमाहं कह वर्तते, तस्य नामस्ती अलंकारे न्याशह, तत्रकीम भवती, प्रधान रूपेन अलंकारान, गणिका बशंत शेना, स्वकियान अलंकारान, न्याश रूपेन चारुदत्त शे पार्श्वे समर्पैती, इस्था पैती वा. तस्मा सहेव वर्ण न्यत्वेन अत्रवर्तते, आतेव अलंकारन न्याशह, अलंकार स्थापनम वर्ण न्यत्वेन यस्मिन अंके विद्जते सहंकह, अलंकारन न्याशह. अपरह यह अंकह वर्तते तस्य नामस्ति जूत कर समवाह कह, जूत कर समवाह कह, अन्यत्वेन अंके विद्जते सहंकह, जूत कर समवाह कह, प्रथम अंकस्य नाम अलंकारन न्याशह, जुती अंकस्य नाम वर्तते जूत कर समवाह कह, अनय हो अंकय हो, अध्यन अत्रवयम कर आत्र शर प्रतमम नांदी पाठह प्रदत्ता नांदी कर्थेते मंगलाचरणम् मंगलाचरण से करते एव नाटि सात्रे नांदी सब्दसे प्रियोग हभगती नंदन्ते देवाहर यस्याम सा नांदी मंगलाचरण इदानी, सर्प्रथमं मुर्च कटिके प्रथमांका स्य प्रमुखानाम अंसानाम सप्रशंगं व्याख्या इती स्रीष्यकानुष्वारेन वयम चलाम हन। अत्र सर्प्रथमं आचारियन महाकविना शुद्रकिनो नांदी कृतावर्तते मंगलाचरनाम कृतम अस्ती। मंगलाचरनाम अस्ती पर्यंक ग्रंथि बंध द्रिगुणित भुजगासलेश संबीत जानोर अंतह प्राणावरोध व्युप्रतस्यकल ज्ञानुरुद्धेंद्रियस्यो आत्मन्यात्मानमेव व्यबगत करणं पस्यतस्तक्त द्रिष्टिया संभूर् वहपातु शुन्ये छण घटितल्लय ब्रह्म लगना शमाधी इदिशं भव्यम मंगलाचरनम मिर्चिकट कस्ये बिद्धते मंगलाचरम त्रिविदंबवती नमस्कार आत्मकं आसिरवादा आत्मकं वस्तु निर्देश आत्मकंच अत्र मंगलाचरनम विद्धते आसिरवादा आत्मकं अत्र भगवतह समाधे, भगवतह शिवशे समाधी, वनितह वर्तते, सुलोकस्य, अनवय है, पर्यंक ग्रंथी बंधत ब्रिगुणित भुचगास ले समवीत जानव हो, एकम विशेशनम, अन्तह प्राणावरोध व्योपरत शकल ग्यानरोधेंद्रिय श्य, तत्प्रद्रिष्ट् आत्मनी व्यपलगत करणं, आत्मानं पश्यत ह, सम्भो हो सुन्ये छण, घटित लय ब्रह्म लगन, समाधी वह पातु, एति अन्वय है, शब्दार्थ है, पर्यंक ग्रंथी बंधत ब्रिगुणित भुचगास ले समवीत जानव हो, पर्यंकस्य, पर्यंक नामक योगास न यह ग्रंथी निर्मानं, तस्य बंधे धार्ने द्विगुणित ह, द्विगुणतांग तह, यह भुचगास शर्पह, तस्य आसले सेणों, वेश्टनेनों, सम्वीते बधे जानुनी यसे, तस्य एता द्रिशश्य शंभो हो, पुनोह की द्रिशश्य, अन्तह प्राणावर योध ब्युपरत शकल अग्यान रुधे इंद्रिश्य, अन्तह सरीरा भWaitंतरे, प्राणावर पान समान व्यानुदाना अख्यानाम वायुनाम आवरोधेनों, निरोधेनों ब्युपरतम, विशेषिनों, निब्रितम, शकलम, समस्तम ज्यानं, बाहिय विशेक ज्यानं सम्यगवशीकृतानी इंद्रियानी चक्षुरादीनी पंच ज्याने इंद्रियानी वागादीनी पंच कर्में इंद्रियानी यस्य सह तस्य एता द्रिशश्य सम्हो तत्वद्रिष्ट्या आत्मनी व्यपगत करणं आत्मानं पश्यता तत्वज्यान द्रिष्ट्या सम्यग् समझानं चेद्रूप मबववा पस्यतह, पस्यती ती पस्यन, तश्यता जायतह, शाक्षात कुर्वतह वा शम्धो भगवत हसिवस्य सुन्यश्य निराकारस्य एक्षणेन अवलोकनेन घटीतह संपाधितह यह लेयह, शम्द्येमत तेन ब्रम्नी प्रब्रम्नी लग न संपन् वह योश्मान पातु रख्षतु प्रशंगाह प्रस्थुतुटुएं श्लोकह शुद्रक विराचित मिर्चकटिक प्रकरणस्य प्रथमांकात उध्षुतमस्ति अयम शलोकह कभिना स्वग्रंथस्य प्रारंभे विग्ण विनाशायो मंगलाचरण रूपेन प्रस्तुताह नाट्य सास्त्रीय भाषायां मंगलाचरणं नांदी इतिपदेने ब्यावर्वियते अत्र स्वीयं आलाध्यदेवं भगवंतं शिवं इस्मरन कभी तदियं समाध रक्षणायो प्रार्थेते व्याख्या पर्यंक नामक योगाशने विशेशस्य ग्रंतिधारने डिवुनताम प्राप्तश्य सर्पश्य वेष्टनेन बध्ध जानुद्वयस्य योगिक प्रक्रियया सरीरा भ्यंतरे प्रानाधि वायुपंचकश्य निरोधेनो विषयज् अत्मिने क्रियाकला सुन्य स्युन्यम परमात्मानम शाक्षात कुर्वतह भगवतह योगी राजस्य सिवस्य निराकार दर्षनानुभवेनो जायमानायाहत तल्लीनतायह कारणात परब्रह्मनी लग्नह संपन्नोवा समाधि चेत्तैक काग्रता युश्मान सामाजिकान प् लक्षतु पातु इत्यर्थन अत्र विशेश रूपेन ध्यात अभ्यम अस्ति शंभो सुन्येक छण गटितले ब्रह्म लग्नह समाधि वह पातु इती स्लोकषे प्रधानम वाक्यम अस्ति अत्र सस्थ्यंत पदानी संभो इत्यस्य बिशेशनानी शंति अपरम पर्यंकह आ प्रेणों त्रिमुनियती उता स्रक्धरा कीर्तिते यां इती अत्र सहिर्द हिर्दैरंजनार्थम कृतम भगवच्छि वश्य शमाधि वरणनम प्रेख्छक चित्तैका अग्रताम शूचैतु मस्ति अत्र कवी सम्वेत भगवच्छि विशेक रते हे व्यज्यमानत्वात भावध्वनी नांदी पाठम शूत धार अत्र क्रितवान आपर हश्लोका मिर्च कटिकस्य वर्थते अवंति पुर्याम द्विजसार्थवाहो युवा दरिद्रह केल चारुदत्तह गुणा अनुरक्ता गणिकाच यस्य वशंत शोभेव वशंत शेना अनुवैह वर्थत अवंति पुर्याम द्विजसार्थवाहो दरिद्रह युवा चारुदत्तह किल यस्य गुणान उलक्ता वशंत शोभाईव वशंत शेना गणिकाच युव शब्दार्थ अवन्ति पूरियां उज्जैन्यां द्विज सार्थ वाह द्विजः ब्राम्ण शार्थम बनिक्षमुहं वहती नयती इती सार्थ वाह द्विजस्च अशव शार्थ वाह चेती द्विजः शार्थ वाह अर्थार द्विजः शार्थ वाह सब्दशी अर्थ निर्धन युव आयुव कहा, चारु दत्त, चारु दत्त नाम कहा, मचकटिकस्य नाय कहा, सब्धतोपी चारु दत्त, अर्थतोपी चारु सुन्दरम दत्तम दानक्रिया यस्य सह एताद्रिश चारु दत्त, किल निस्चेन आसित इति भाव, यस्य चारु दत्त स्य, गुण प्रस्थांगा, प्रस्थुत पद्ये सूत्रक सूत्र धारश्य माध्यमेनों मुर्चकटिकस्षी विषैवस्तुवणेद। सूत्र धारश्य कथन मस्धियत्षूत्रकस्षी अश्याम् कृतव। उज्जेनी नामधेयां नगरियां कस्चन व्यापारी युवा ब्राहम्णों निवसतीश्म यह पूरुबं धनाध्या आशित परमदानाती सयाद युद पस्चा दरिद्रह अभावत यस्य सोंदर्यादिकुणई अनुरक्ता वसंतर्त हो शोभाय काचन वसंत सेना नामधेय गणिकापी तत्र वशतीशम विशेशा अयोध्या माया मत्ुरा कासी कांची अवन्तिका आदिशू शंप्तशू पवित्राशू नगरी युषू अन्य तमा नगरी वर्थतते अवन्ती इती अश्या अपरम capita म नाम उज्जेनी अपी अस्ति इयम नगरी शिप्रा नध्या तत्ततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततत ब्रहामन समुदाय सेन नेतास्ति नतु वने असतो वसंत सोभाई वसंत सेना इत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत् प्रस्तुत पद्ये उपेंद्र वजरा चंद आस्ति तस्टे चलक्णम उपेंद्र वजरा प्रथमे लगाउशा इति अन्याशलोगाः शोन्याम अपुत्रश्य ग्रिहाम चिरशोन्याम नास्ति यस्य सनमित्रम मुर्खस्य दिशह सोन्याहा शरबं शोन्याम दरिद्रश्यो अनवयाः अपुत्रश्य ग्रिहाम यस्य सनमित्रम न अस्ति तस्टे ग्रिहाम चिरशोन्याम अस्ति मुर्खस्य द प्रिक्तम इव प्रतिभादि यस्य जनस्य शनमित्रम साधुमित्रम नास्ति नवर्तते तस्य ग्रियं चिरशुन्यं बहुकालाई सुन्यं मुर्खस्य अग्यस्य दिशाह शरवाह दिशाह सुन्याह निश्फलाह दरिद्रस्य निर्धनस्य शरवं निखिलं इस्थानं सुन अश्य स्लोकस्य प्रशंग वर्तते प्रस्तुत श्लोके शूत्रधार शंगीत सालाम सुन्यम द्रिष्टवा स्वविचारान प्रकटेन अस्ति तस्य कथनेन अश्मिन मानव जीवने पुत्रादे स्रेष्ट मित्रशिच महत्वम अविव्यक्तम भवति सहेव दरिद्रतायाह अपी निंदनियत्वम प्रकाशितमस्ति व्यक्या पुत्रादि हीनस्य जनस्य ग्रिहम सुन्यम भवति यस्य जनस्य सनमित्रम नास्ति तस्यापी ग्रिहम सधैव सुन्यम भवति मुर्खस्य सर्वाहद्धिश सुनियाः भवन्ति अर्था सत्यपी सुखशोविद्धे मुर्ख तस्य उप्योगम नैव करतुम शक्नोति अतह सह शर्वत्र रिक्तताम एव पश्यति एतेशु शर्वेशु निर्धनस्य इस्थितिस्तु अच्यन्तम दैनिया भवति यतोहि निर्धनता अभिशाप अस्ति एती मन्ये अत्र विशेश रूपेण वक्तुम शक्यते प्रस्तुत पद्ये दरिद्रतायाहा निंदा माध्यमेनो अग्रिमांकेश्व निरूपई शिवानायाहा चारुदत्त शे दरिद्रतायहा भूमिका शुत धारेन प्रस्तुत आस्ति अश्मिन पद्य आया चंदह यस्य च लक्षणम यस्याः पादे प्रथमे द्वादश मात्रास्त थात्रतिये पी अश्टादश द्वितिये चतुर्थके पंचद सारिया आगली महसलोका शुखम ही दुखान्य अनुभूय शोभते घनांध कारेश्पिव दीप दर्शनम शुखात्यो याति नरो दरिद्रताम द्रित सरीरेण मृतह सजीवती अश्यनवय घनांध कारेश्प दीप दर्शनम इव दुखानी अनुभूय पुरुषशे शुखम ही शोभते तु यह नरह शुखा दरिद्रताम याति सह सरीरेण ध्रितह अपि मृतह संजीवती शब्दार्थः घनांध कारेश्प घोरतिमिरेश्प दीप दर्शनम इव प्रकाश इव धुखानी कस्टानी अनुभूय अनुभविशे कृत्य सुखम आनंदह ही निश्चयेन सोभते राजते तु परंतु यह जनह शुखात शुखम अनुभूय दरिद्रताम निर्धन याति गच्छती सह थाद्यिशह नरहा सरीरेण देहेन धृतह आस्रितह सं मृतह निर्धीवः जीवती प्राणान धारे ति प्रस्तुत पद्ये चारुजत्त हा वर्तमान दरिद्रतायाह विशे विचिंत्य अतीव खिन्ह भवती यतो ही पूर्बं चारुजत्त हा नैकानी शुखानी उपभुक्तमान अस्ति इदानिम्स हः प्रमित्र मेत्रेम कथे दि घनान्द कारेशु दीप दर्शनमी व नैकेशाम दुखानाम अनुभवान अंतरम मनुष्याय सुखं सुषोवितम भवती अर्थाद सुखस्य अनुभूती सर्वेभ्य रोचत इती तात्परियम परंतु यो मनुष्या अनिकेश सुखानाम उपभोगं कृत्वा निर्धनताम प्राप्नोती सह सरीरेण ध्रितह सल्डपिम्र्त हयु भवती कथन श्यासे अस्तियाद यह नर शुखाद दरित्रताम गच्छती तस्चे जीवनम निरर्थकम अतीव दुखदम वा भवती दिभाव अत्र विशेश सीकरं कष्टमनों भवती अस्मिन पद्य वन्सस्तच छन्द ह तस्ये चलक्षणम जत त्वट वन्सस्तमुदी रितम जरव इधी अत्र आप्रष्टुत श्याव व्यक्ति सामाण्यस्या कथनेनों प्रष्टुत चारुदत्यर्प व्यक्ति विशेश शिया ज्ञानम भवत अतह अप्रस्तुत प्रशंशालंकारह अप्त्रस्ति इवपदश्य स्रवेण, इवपदश्य स्रवणेन, पुरुवार्धे स्रोति उप्मास्ति आंति मेचरने बिरुधालंकारह अपरह स्लोकह सत्यम्नमे विभवनास्कृतास्ति चिन्ता, भाग्यक्रमेण ही धनानि भवन्ति आंति, एतत्तुमांदहति नस्टधनास्रयस्य, यत्सोहृदादपिजनासितिली भवन्ति, अस्यपद्यस्यन्वय, विभवनास्कृतास्ति चिन्तामे नस्ति इति सत्यम् ही धनानी भाग्यक्रमेणो भवन्ती यान्ती तु जनाहा नस्ट धनास्रयस्यो सहुरिदाद अपी यत सिथिली भवन्ती एतत्तु माम दहती। सब्दार्थह विभवनास्कृता धनादी नाशेनो उत्पन्ना चिन्ता मानसिककलेश मे मम चारगत तस्यो नंव अस्ति वर्तते सत्यम् तथ्यम् जानिहीति भाव ही यत धनानी भित्तादीन भवंती आयांती यांती विनस्यन्ती तु जनाहा लोकाहा नस्ट धनास्रयस्यो सौहृधाद, मित्रत्वादभी, सित्ली भवनति, विमुखी भवनति, एता दृषम, सित्ली भवनम्तो माम 44.19 संतप्पतह स्थ प्रशंगा 75.25 अलति प्स्तत श्लोकि चा selbst 22 स्वं निर्धनत्य लोकानाम स्थ दिवाहरे, या सैwn सैधिल्यम आगतमस्ति तद विचिन्तियों संतप्त अस्ति सहस्वकियां मनोव्यथा मित्र मैत्रियं प्रकडेति कथेति चव चाद्वत कथेति धनस्य विनाशेनों समुत्पन्ना चिन्ता ममनास्ति इती शत्यम यतोई धनानितो भाग्यक्रमेणेव आयांती विनस्यंति चव इत्यत्र का चिंता परंतु जनाहा धनर उपास्त्रेणों ही नसिय मम शोविदाद वियत सितिला भवनती तदेव मम शंतापशे कारण मस्ति अत्र विशेश बिंदभवसंती संसारे शामानेतिया जनाहा धन विनाशे शती चिंतिता भवनती चारुदत्तह श्वविशे तद प्रत्या च्छानम क्रित्वा कथे तो मम धनेविनास शे चिंता न आस्ति यतो ही संपन्नत निरधन तावा भाग्य स्रिता भवती यत भगय लिखितंं अस्ति तद भवत्य व चिंताया कारण तो इदम अस्ति यत यदा मम पार्श्वे प्रभूतं धनम आसे तदाज जनाह मम शकाया भुत्वा मम अगरे प्रिष्ठे चो भवंतिश्म अध्य हम धनी नह जाता एता अध्रिश्या मिष्थी तो इदे जनाह माम द्रश्टुम भी नैच्छंती इदामेव अति थी परिवर्जनम मित्र परिवर्जनम वा माम अच्छंता पेती ती शत्यम अत्र प्रथमार्धे काबिलिंगह लंकार नश्ट धनाश्रेश्य इत्यत्र चो रूपका लंकार एवं प्रकारें अत्र अस्ति संकरा लंकार वशंत तिलका छंदस्य वशंत तिलका छंदस लख्णम उक्ता वशंत तिलका तबजा जगउगह इदी अपल हश्लो कह वर्तते दारिद्र्याद्रियमेति ह्री परिगतह प्रभ्रश्यते तेजसो निस्तेजाह परिभूयते परिभवा निर्वेदमा पज्यते निर्विर्णाह सुचमेति सोकपिहितो बुध्यापरित्यज्यते निर्वुध्धिक्षयमेत्यहो निधनता शरवापदामाश्पदम् अस्य अन्वयह दारिद्र्याद ह्रीयमेंती, ह्रीपरिगत हा तेजशः परिभ्राष्यते, निस्तेज़ा परिभुयते परिभवात, निर्वेधमा पज्जते, निर्वेड़ना सुचम एती, पिही हुशोक पिहिता हा, बुध्या परिद्जज्यते, निर्बुध्ِّ सयम अहो निधनता शरवा पदा माश्पदम। एती गच्छती शोक पिहीता हा शोकेन युकता हा बुद्ध्या विवेकेनो परित्यज्यते परिहीयते निर्बुद्धी विवेकसुन्या हा शयम विनासं एती गच्छती अहो अहो इती आश्चरी शूचेकम अभ्यें निधनता दरिद्रता शरवा पदा माश्पदम। शकल नाम आपत्तिना मूल कारणम अस्ति इति शब्दार्थव। निष्टे जहा मनुष्य प्रतापात्व्रस्टो भवती अर्था सनिस्ते जाहा मनुष्या सरवत्र अपमानितो भवती। अपमानेन सह गलानिन प्रापनोती है गलानी उक्तह मनुष्य है सोकम प्रापनोती है असोकाकुलह मनुष्य है विवेके नो परित्यज्यते अर्थात सह विवेक ही नहा भवती विवेक ही नहा मनुष्यह निश्चित रूपे नो विनस्टो भवती उक्तमपी भगवता स्री कृष्णे नो गीतायां बुद्धिनासात प्रणश्यती इती अंते चार्दत कतेती यत अहो दरिद्रता सर्वा साम आपत्ति नाम इस्थानम मूल कारणम वा विद्यत इती अत्र विशेश बिन्दवह अपरह अत्र उत्तर वाक्यार्थं प्रति पूर्व पूर्व वाक्यार्थं हेतु हो भवती अत्र कारणमाला लंकारा उक्तमपी शाहित्ति दर्पने परंपरंप्रतियदा पूर्व पुर्वश्य हेतुता तदा कारण मालाश्याद इती अत्र सार्दूल विक्रीडितं छन्दाहस्ति अस्ची चलख्लं शूर्याश्वैर्मसजास्तताहस वुरवह शार्दूल विक्रीडितं इती अन्यहस्लोगाह वाप्यामिष्नाति विचक्षणो द्विजवरो पुल्लाम नाम्यति वायशो पिहलताम या नामिता बर्हिना ब्रह्मक्षत्र विशस्तरंति चयया नावात येई वेतरे त्वाम वापी वलतेव नावरिव जनम वेश्याशि सर्वं भजव। ये नावा ब्रह्मक्षत्र विशसतरंति तयायव इतरे त्वाम वेश्याशि अतह वातीव लताईव नाव भजव। मैयुरेण अधक्रताम विकषताम लताम वायाशध फे नाम्यति त्वा होने त्वाम वेश्याशि अभ। प्रियांति तया एव इतरेच तया एव नौकया वलनाधमाह सुद्राश्य तरंति त्वम बेश्य अशी त्वम गणिक अशी अथा अस्मातकार्णां वापीव लताईव नौईव दिर्गिकाईव वल्लीव नौकाईव शर्वम जनम भजव त्वत समीपे समागच्चन्तम स प्रशंग अस्ति प्रस्तुता स्लोक मिर्चिकटिकस्य प्रथमांकात उध्रतोस्ति अतर राज श्याल शकारश्य शहचरव बिटह वशंत्षे नायाह उपमाम वापी लता नौकाभीश करोती सव वशंत्षे नाम शर्वै सहसमान रूपेण व्यवर्तुम प्रेरेयती अन धमवाभवतु शर्वै एकष्या मेव वाप्यामिस्नांति नातू भिन्ड भिन्ड वापी शु या लता सर्वोत्कृष्ट पक्षणा मयूरिन नामिता भवती तामे फुल्लाम लतां अनुत किस्ट पक्षी काका अपी नाम्यति यया नौकया ब्राह्म्न छत्री वेश्या गंगादी नदिही तरंती तयेव नोकया सूद्रापी हे बशंत सेने तौम वेश्यासी काचित कुलंगना न असी अश्नमात कारणात तौम वापीव लताईव नौ यव सरवांजनान समभावेनो शेवश्व वेश्यात्वात्व त्वया के नापिस भेदभाव नाचरणिया अतर अस्मत स्वामी आदिशोप यस्ति सह यदी त्वाम सेवी तोम इच्छती तरित्वया सह अवश्यम सेव्य एथी बिटश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्य सवां भजव इती वाक्यार्थं प्रती त्वाम वेश्यासी इती वाक्यार्थ से हेतु त्वात का बिलिंगा अलंकार है। अन्वय हा वर्तते दीना नाम स्वाग्या फल नतह कल्पब्रिक्ष सज्जना नाम कुटुम्मी शिक्षिता नाम आदश सुचरित निकष सील वेला समुत्र सतकर्ता नावमन्ता पुरुषगुण निधी दक्ष्णोद आरसत्व स्वाग्या चस्ष एक ह ही अधी गुणतेया जीवती अन्यच उच्छ संतीव सब्दार्था दीना नाम गुण फल नतह कल्पब्रिक्ष दरिद्र जना नाम स्वगुण रूप फला भारेणों विनम्रह कल्पद्रुमह दीन जनमनोरत पूरकह सज्जना नाम कुटुम्मी सत्पुरुषणाम परिपालकह सिक्षिता ना नाम समादर शेक करता नाव मनता कस्षिची दपी अपमानसे नो करता पूरुष गुण निधी पूरुषे सम्भवा नाम दया दान दाक्षिणियादी नाम गुणा नाम आलेह दक्ष्णोदार सत्पह सरलोवदार स्वभाव सलाग्य प्रशंशनिय च तथा सह चारुजथ एकाह एकाकी एव अथिक गुण तया अधिकाह इतरा अति शाईनो गुणाह यस्य सह तस्य भावस तथा तया अधि विविद गुणासर ये तया जीवती प्राणांधार येती अन्येच तथा इतरे जना उठशंती व चर्ममाई भस्त्राईव श्वासो छासम कुरुवंत अत्र बिटह प्रशंगह भरतते अत्र बिटह शाकारम प्रती चारुदत्त शी सरवोत क्रिष्टम व्यक्तित्वम बनेन कथे ती मूर्ख आर्ये चारुदत्त खलुवासो दरिद्रजन समुदाय शिमनो रथा नाम पूरक भीदुशाम परिबालक शिक्षिता नाम दरपण लमाईव निदर्शन भूत ह, सदाचारानाम निकशह, सील बेला समुद्र अर्था यथा समुद्र स्वमर्यादाम नो कदाप अतिक्रामती तथे अयमेपी नो कदाप स्वमर्यादाम अतिक्रामती थी भाव योग्यानाम शमादर करता, कस्षेचे दपी आपे मान अश्यन नो करता, पुरुशे यावंतो भी गुणाहास सम्भवन्ती तेशाम आकर, सरलो दार्श भाववान, शर्वेशाम प्रसंशनियस्च अखिल भूमंडले एक आकिये वस्ती, मन्ये बिवित गुणास रहतेया, सहे विदानिम प्रशस्त जीवनम जीवती, अनि ये तो केवलं 606 गुरुवन्ती, अर्था 14 दत्रश जीवनम जीवनम अस्ती, अनि शाम जीवनम जीवनम नास्ती ती भाव, अतर विशेश बिंदभवासंती, अतर एक च्यार दत्रश विविद रूपेन उलेखालंकार हास अन्या स्लोक अंधाश्य द्रिष्टि रिवा पुष्टि रिवातुरस्य मूर्खस्य बुद्धि रिवा शिद्धि रिवा अलस्य शिद्धि वुद्धि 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 वुद अरी जने रतिहिव शात्वाम प्राप्यविनष्टा। अनुराग इव सा वसंत से न त्वाम दुष्टम शकारं लब्धवा प्रनास्टा अधर्षनम गता। प्रस्तुत पद्ये अकश्मात बसंत शेनायाम अधिष्टायाम शत्याम बिटह कथम बसंत शेना अधिष्टा जाता इती सकार्म उद्धिश्य वर्णयती। प्रस्तुत पद्ये अधिष्टि पुष्टि बुद्धी शिद्धी विद्या रतिभी शडवी उपमाने ही उपमे भूतायाम वशंत शेनायाम शाधिष्यम बनितमस्ति अतहय। परिहर्तव्या बहु दोशा ही सर्वरी। परिहर्तव्या निवारनिया ही यतह शर्वरी रात्री बहु दोशा विविदा आपराद कृते परिपुणा भवली। बशंत सेनायाम गतायाम सत्याम चारुदत्त ह मैत्रियस्य ग्रिहम प्रति सिग्राम गंतुम तत्परताम दर्शेत ह। यतो ही रात्विकाली नह समय अस्ती राजमार्ग गमना गमन करत्रि भी पूनतिया सुन्य हो जाता ह। प्याख्या चारुदत्त ह मैत्रियम कतेती बवयस्य गता बशंत सेना तदेही ग्रिहम एव गच्छाव यतो ही अयम राजमार्ग ह सुन्य हो जाता ह। एकोपी जनह अत्र आबाम विहायो नदिश्यते रक्षा पुरुषा अपी इतस्तत ह भ्रमंति स्वदाइत्वम निर्वहंतिवा दुखम न्यास से रक्षणम इती कतनानों सारेणों ग्रिहे बशंत सेना यहा आभुषणानी न्यासत्त्वेन संति ते साम रक्षण से इत्वम ममय अतह चोवना भुषणा पहार रूपा प्रतारना निवारणी आस्ति यतो ही रात्री विविधा आपराद कृत्य परिपुरुणा भवती अतह आभुषणा नाम रक्षा अर्थम शीग्रम गंतभ्यमिती भाव विशेश बिन्दवा प्रस्तुत पद्य पार्ध वंचनापरी हर्तव्या इती वाक्या अर्थ शेह तुत्विन समुपात्त अतह काबिलिंगा लंकार बहुदोशाई शर्वरी इती शुक्ति माध्यमिन उक्तार्थ चे समर्थनम कृतमस्ति अतो अर्थांतर अन्यासो लंकार अत्र काबिलिंग अर्थांतर अन्यास अपर आधा प्रायो रात्रयो भवंती इती अर्थची बोधिका बहु दोशाई शर्वर इती प्रशिद्धा सुक्ति अस्ति मृच्च कटिके दुतियांक से प्रमुखानाम अंसानाम सप्रसंगम भ्याक्या अपर हश्लो कहा नगणयती पराभवं कुतस्चित हरती ददाती चो नित्यम अर्थजातम निपतिरिव निकामं आय दर्शी विभवता समुपाशते जनेनो अन्वयह कुतस्चित पराभवम न गणयती नित्यम अर्थ जातम हरती ददाती चो विभवता जनेनो निकामं आयदर्शी राजाईवु समुपाश्यते शबदार्थ जूतम कुतस्चित पराभवम न गणयती अर्थ जूतम कस्माची तपी अपमानम नेवी चिनते यती नित्यम अर्थ जातम हरती ददाती चो जूतम प्रति दिनम धन राशिम पराजय रूपेंanne हरती बिजय रूपेंन пропर्यस्चती चो विभवता जनेनो धनाधी संपन्य नापी पुरुशेण आय दर्शी राजाईव आय प्रदर्शका निरिपति रिव समुपाश्यते साधरम शेव्यते इती प्रशंगा प्रस्तुतोयम श्लो कहा महा कभी सूद्रक विरचितम रचिकटिकस्य दुतियांकात प्रग्रीतोस्ति जूतकर संबाह का नामकेस मिन अंके कभीना जूतकराना मज्ध्य श्वाभाविक कलह यथ हार्तरूपिन चित्तितोस्ति प्रस्तुत पद्य दर्दुर कहा जूतस्य रा राजा माना पमानाई हो विशे किंचिदपी नवीचारय थी, सह कशीची धनम हरती, कस्मेची चब्भीपुलम धनम ददाती, तथे जूतम अपियस्ती, यथा प्रचुराय प्रदर्शकस्य राग्य अराधना अन्येन धनवतापी पुरुशन क्रियते, तथे अधिकाय युटशी राग्यास सामि प्रतशनातु पालंकार प्रकृत पद्धि पुश्पिताग्रा छंद, तशी लख्प्रमस्ति अयुजी नयुग रेफ़तु यकारो युजी च नजव जरगास्च पुश्पिताग्रा इती, अपरह स्लोक अयंपटह सूद्र दरिद्रताम गतो, यांपटह स्चिद्र सतैर अलंक्रतह, अयंपटह प्रावरितुम नशक्यते, यांपटह संब्रत एव शोबते, अचे पद्धि अनवय हा, अयंपटह सूद्र दरिद्रताम गतो, अयंपटह स्चिद्र सतै अलंक्रतह, अयंपटह प्रावरितुम नशक्यते, अयंपटह स्वकियास्य उत्तरी वस्त्रश इस्थितिम वरनित्वानस्ति सहस्व समक्षम प्राचीनं द्यूत कृड़ा ध्यक्षम माथुरं समागच्छंतं द्रिष्टवा आत्मानं तश्माद अपन्योत्म इच्छति सहस्व सरीरं उत्तरियन आच्छादैतुम यतति प्रंथु तश अच्छादैतुम नेव शक्यते अयम पट निश्चेन परिवेश्टित अयव शवगते प्रस्तुत पज्य उत्तरी वस्त्रश इस्य यता आत्म चित्रणं पिद्यते अत्र बन्सास्त चंद अस्ति तसी चलठम जतवतु बन्सास्त मुदिरितम जरव अत्र अयम पट अह इ यश्यो धर्षण लोष्टकैर अपिसदा प्रिष्ठे न जात हकिनह यश्य तच्छन कुक्कुरैर हरहर जंगांतरं चर्व्यते तस्या चायत को मलस्य सत्तम जूता प्रसंगे नकिम पस्तुतुम स्लोकह जूद्रक प्रणीत मृच्छिकटिकस्य दृतियांकात प्रक्रित अत्र जूता ज्यक्षिनम आथुलेन प्रिदितम संभाहकं दिश्टवा दर्दुरक श्वियां प्रतिकरियां प्रक्रितियां प्रक्रिति कथे ती यह जनह अहां दुर्द्रकह इवो समुल्लंबितह अधोमुखशन प्राधह कालाज आरभ्यो सायंकालं यावद निष्च कि अर्थात यह याद्रिषा अस्ति सरवाह परिष़्ति सोडुम्क समर्थ अस्ति सह युदक कृटाया पात्रम अस्ति नतु संभाह कहा, अत्र आप्रस्तु प्रशन्सा लंकार, सार्दूल विखडितम च छंदस्च, अत्र काविलिंग लंकार अपियस्ति, जूत्गृडा सरलानास्ति, अत्र नईकानि कस्तानि भोक्तव्यानि भाउंति एती फरितारता हा, भदवी द्वितियस्य पाठस्य अध नहां सब्दार्थ प्रतिपादिता हा, अत्ता दनुच व्याख्या क्रता वर्तते, विशेश टिपणिय पी दियते, विशेश विचारनिया ये बिन्दवशन्ति तियत्र प्रकाशे ताहा, कि या सुन्दरम अत्र बढ़ननम पर्थमां के जुतियां क्याव वर्ततते, के ये बिन्दे प्रकारेण जुत शे निंदा आत्रक्रता अस्ति, कह जनह एता दिशा अस्ति यह जुत क्रिडां क्रिडितुं प्रभवित, यती तत्र जुतियां के प्रतियते, जुत क्रिडा अतीव गठिना, कस्चनपी मनुष्य एता दिशा नास्ति, यह जुत क्रिडां क प्रकारेण अयम पाठह संपनताम एती धन्यवादह नमस्कारह